आज हम चाँद की सतह को छूने के लिए चंद्रयान थ्री को लॉन्च करेंगे, मगर हमारी दिल्ली डूब चुकी है। हम दूसरे ग्रह उपग्रहों पर जीवन तलाश रहे हैं, वहीं जहाँ जीवन था उसे बदतर बनाते जा रहे हैं। नमस्ते, मैं जैकी यादव newsnasha में आपका स्वागत करता हूँ। दिल्ली का एक हिस्सा जलमग्न हो चुका है। समझ नहीं आ रहा है कि यमुना Delhi में है या दिल्ली यमुना में है। यमुना नदी के पास के सभी इलाकों में पानी भर गया है। आपको बता दें कि यमुना खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। पिछले कुछ दिनों से Delhi में लगातार बारिश हुई। 11 जुलाई को Delhi में रिकॉर्ड एक सौ तिरपन एम एम बारिश हुई है। ये एक दिन में हुई बारिश का रिकॉर्ड है। इससे पहले उन्नीस सौ बयासी में एक दिन में Delhi में इतनी बारिश हुई थी, तब भी आज के जैसे ही हालात बन गए थे। Delhi में एक्सट्रीम फ्लड अलर्ट जारी किया गया है और इसे जारी करने का मुख्य कारण यमुना का खतरे के निशान से ऊपर बहना है। अभी यमुना Delhi में 208.48 मीटर के निशान पर बह रही है, जो कि 1978 के रिकॉर्ड 207.49 मीटर को तोड़ चुकी है। लाल किले की दीवारों तक पानी घुस चुका है। चांदनी चौक भी पूरा जलमग्न हो चुका है। अगर बात करें सिविल लाइंस इलाके की, जहां मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री के निवास स्थान हैं, वहां पर भी चारों ओर पानी ही पानी दिखाई दे रहा है। सिविल लाइंस में खड़ी गाड़ियां डूब चुकी हैं, दुकानों में पानी भर चुका है। राजघाट पूरी तरह पानी में डूब गया है। वहीं आईटीओ कश्मीरी गेट की सड़कों के ऐसे हालात हैं जहां नाव चलाई जा सकती है। हालात इतने खराब हैं कि लोगों की मदद के लिए एनडीआरएफ की 16 टीमें लगाई गई हैं। 2700 राहत शिविर लगाए गए हैं। यमुना के आसपास के इलाकों से तीस हजार लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया है। आइए समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर Delhi की इस दुर्दशा का जिम्मेदार कौन है। Delhi शहर की जल निकास प्रणाली 1976 की बनाई हुई है। तब से Delhi शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर में आमूलचूल परिवर्तन हुए हैं, मगर Delhi का जल निकास प्रबंधन वही 42 साल पुराना है। नेता आते हैं और वो कभी हिंदू मुसलमान पर वोट लेते हैं तो कभी फ्रीबीज पर, जिससे अहम मुद्दों पर कभी बात ही नहीं हो पाती है। अगर Delhi में बाढ़ आने के हालिया कारण की बात करें तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण हरियाणा के हथनी कुंड बैराज से यमुना में अतिरिक्त पानी का छोड़ा जाना है। हरियाणा में भी पिछले कुछ दिनों से बाढ़ जैसे हालात बने हुए हैं, जिस कारण से हथनी कुंड बैराज से पानी छोड़ना हरियाणा की मजबूरी बन जाता है।
मौसम विभाग ने आज भी हल्की बारिश प्रेडिक्ट की है और यमुना का जलस्तर कम होने की संभावना भी जताई है। आशा है कि आने वाले दिनों में यमुना का जलस्तर घटेगा और आम जीवन सुचारू रूप से आगे बढ़ेगा। नमस्कार।
आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर।